तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट stocks के बारे में, उनसे जुड़ी हुई कुछ बड़ी अपडेट्स, आगे की रणनीति, टेक्निकल चार्ट पे लेवल्स, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। वीडियो के साथ बने रहिए। लेकिन उससे पहले देखिए, आज के दिन एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देखिएगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त वीडियो है, काफ़ी अच्छी बिजनेस इंसाइट्स मैंने इसमें साझा करी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे रूट मोबाइल के बारे में। रूट मोबाइल के स्टॉक की बात की जाए तो काफ़ी गिरावट हुई है इसमें। ऊपरी स्तरों से अगर देखा जाए तो ये स्टॉक देखिए 46% तक ऑलमोस्ट करेक्ट हो चुका है। हालांकि देखें तो अभी भी की मूविंग एवरेज से नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, लेकिन अगर वैसे देखा जाए तो यहाँ पर एक अच्छे खासे डिमांड जोन के आसपास ये स्टॉक नज़र आ रहा है। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे मल्टीपल टच पॉइंट्स हमको देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर अच्छा डिमांड जोन है। यहाँ पर एक बेस बनता हुआ नज़र आया, ये वाला बेस बनता हुआ नजर आया, फिर बेस ऊपर शिफ्ट हो रहा है, तो इसको ये रेस्पेक्ट कर रहा है इस लेवल को। तो यहाँ से हो सकता है स्टॉक ऊपर जाए, हो सकता है नीचे आए, लेकिन मेरे हिसाब से इस लेवल पे बाइंग की जा सकती है, SIP की जा सकती है। लॉन्ग टर्म आपका नज़रिया है तो इस स्टॉक को आप बाय कर सकते हैं, इस बिजनेस को आप बाय कर सकते हैं। उसके पीछे रीज़न क्या है, देखिए सबसे पहले मैं कंपनी की बात करूं तो बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है, स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है, कंपनी के रिटर्न रेशोज अच्छे हैं, company free cash flow generate कर रही है, एसेट लाइट बिजनेस मॉडल है। ग्रोथ कंपनी की ज़रूरी है बात करना, तो कंपनी की top line growth, bottom line growth काफ़ी अमेजिंग है, कंपनी के रिटर्न रेशोज अच्छे हैं। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न में नजर आ रही है कि प्रमोटर्स के पास अच्छे खासे स्टेक हैं, एफ आईज अपने स्टेक को बढ़ा रहे हैं, डी आईज अपने स्टेक को बढ़ा रहे हैं, और जो पब्लिक है उनके पास से स्टेक कम हुआ है, तो स्ट्रॉन्ग हैंड्स पे हमको ये माल जाता हुआ देखने को मिला है। और मैनेजमेंट देखिए यहाँ पर 60% ग्रोथ गाइडेंस यहाँ पर दी है एफ आई ट्वेंटी थ्री की, तो हो सकता है अचीव कर ले, क्योंकि अब की बार भी नंबर काफ़ी अच्छे आए थे। अगर आप देखें तो टॉप लाइन में ग्रोथ देखिए 94% की ग्रोथ थी, जहां पर इंडस्ट्री में काफ़ी प्रेशर था, इसने गजब की ग्रोथ दिखाई। मार्जिन यहाँ पर कंपनी ने मेंटेन किए year on year sequential basis पे, प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी ग्रोथ थी। और यहाँ पर सेक्टर की ग्रोथ की बात करें तो 30% से तो ये सेक्टर ही ग्रो होगा अगले आने वाले 2 से 3 सालों में। तो सेक्टर अच्छा है, मैनेजमेंट अच्छा है, बिजनेस अच्छा है, तो इसमें ज़रूर बेट की जा सकती है। और डेट फ्री कंपनी है, सबसे अच्छी बात ये है, तो इसको आप बाय कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ अपडेट देना चाहूँगा, उसके बाद हम टेक्निकल फिर से करेंगे एक बार। देखिए आज के डेट में एक अपडेट आ रही है कि इन्होंने सऊदी अरेबिया में भी एक्सपेंशन किया है, मतलब सऊदी अरेबिया में भी ये एंट्री ले चुके हैं। इनको C I T C licence यहाँ पर मिल चुका है। यू ए ई कुवैत में पहले से थे, अभी सऊदी अरेबिया में भी काम ये करेंगे। तो वहाँ के जो enterprise O T T players, mobile network operators हैं, उनको सभी को ये सर्विस अपनी प्रोवाइड कराने वाले हैं। और जो मैनेजमेंट का एस्पिरेशन है कि अपने आप को जोग्राफिकली और ज़्यादा, अ, एक्सपेंड करेंगे, तो यहाँ पर वो चीज़ें होती हुई देखने को मिल रही है। और देखिए एक अच्छी अपडेट और आ रही थी यहाँ पर, वो आपको हम बताना चाहूँगा कि ज़करबर्ग ने कहा है कि देखिए व्हाट्सएप का जो बिजनेस चैट इनका जो फीचर है वो यहाँ पर काफ़ी बड़ी सेल्स इनकी ड्राइव कर सकता है सूनर देन मेटावर्स। तो एक ग्रोथ पिलर इनका ये वाला बिजनेस यहाँ पर बन सकता है। इसको अगर मोनेटाइज करेंगे ये तो काफ़ी यहाँ पर ज़बरदस्त सेल हो सकती है, ऐसा ज़करबर्ग का कहना है। मतलब कि जो व्हाट्सएप पे जो बिजनेस चैट होगी कस्टमर और मर्चेंट के बीच, या जो भी, या जो भी ट्रांजैक्शंस होंगे, पेमेंट होंगे, चैट होगी, उसको ये मोनेटाइज करते हुए नजर आएंगे। उसको अगर ये सर्विसेज को लॉन्च करते हुए नजर आएंगे तो इसका फ़ायदा रूट मोबाइल को हो सकता है, क्योंकि देखिए ये वाली सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराने के लिए इनको एक, अ, यहाँ पर सर्विस प्रोवाइडर चाहिए जो कि A to P services provide कराता हो, यानी कि एप्लीकेशन टू पर्सन। तो यहाँ पर रूट मोबाइल वो सर्विसेज ऑलरेडी प्रोवाइड करा रहा है। आप देखिए WhatsApp business API services already Route यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा है कस्टमर, जो ग्लोबल कस्टमर्स हैं उनके लिए, और यहाँ पर इनका फेसबुक भी इनका कस्टमर है, तो पूरे पूरे चांसेस है इनके पास ये बड़ा बिजनेस आ सकता है। तो यहाँ पर एक ऑप्शनैलिटी भी नज़र आती है। तो यहाँ पर मेरे हिसाब, हिसाब से बाइंग की जा सकती है और मैं भी इसमें इन्वेस्टेड हूँ। मेरा एलोकेशन यहाँ पर मात्र 3 से 4% का है, ज़्यादा एलोकेशन नहीं है, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि यहाँ पर इस इंडस्ट्री में डिसरप्शन हो सकता है। हालांकि देखिए हाई ग्रोथ इंडस्ट्री है, रिस्क है तो रिवॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन एलोकेशन मैंने इतना ही अभी यहाँ पर रखा है। उसके पीछे रीज़न है कंपटीशन बढ़ रहा है, यहाँ पर प्राइसिंग वॉर होती हुई देखने को मिल रही है, साथ ही साथ डिसरप्शन और एसेट लाइट मॉडल है, डिसरप्शन हो सकता है, बड़े टेक जाइंट्स आके यहाँ पर कंसोलिडेट कर सकते हैं इस इंडस्ट्री को। तो ये है, अगर मैं एक अपडेट, एक डेटा आपको दिखाना चाहूँ तो देखिए अभी हाल ही में, अ, यहाँ पर ट्वाइलियो ने एंट्री ली है, वैल्यू फर्स्ट डिजिटल मीडिया को यहाँ पर एक्वायर कर लिया है इन्हें, इन्होंने इंडिया में, ठीक है। सिंच ने यहाँ पर ए सी एल मोबाइल को एक्वायर कर लिया है, तो इन्होंने एंट्री ली है। सिस्को ने यहाँ पर इनमो I am I mobile को एक्वायर कर लिया, इन्होंने एंट्री ले ली है यहाँ पर। इन्फोबिप ने यहाँ पर एंट्री ले ली है। रूट मोबाइल भी हालांकि काफ़ी सारे एक्विशंस कर रहा है, लेकिन स्टिल मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर मार्केट कंसोलिडेट होता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर बड़े प्लेयर्स बड़ा एक, अ, जो है पाए यहाँ पर लेते हुए नजर आएंगे। तो रूट मोबाइल को यहाँ पर डेफिनेटली अच्छा करना पड़ेगा। लेट्स सी ये किस तरीके से यहाँ पर प्राइसिंग वॉर को झेल पाते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से बिजनेस अच्छा है, इनका एन आर आर काफ़ी अच्छा है, यानी कि नेट रिकरिंग रेवेन्यू इनका 120% के आसपास है, यानी कि क्लाइंट इनके साथ, अ, लगातार बिजनेस कर रहे हैं। तो लेट्स सी किस प्रकार की प्राइसिंग रहती है, क्या रहता है बिजनेस में। लेकिन अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं हाई ग्रोथ हाई सेक्टर में, हाई कंपनी में, तो रूट मोबाइल यहाँ पर एक बढ़िया कंपनी है, फंडामेंटली काफ़ी अच्छी कंपनी है, बस वैल्यूएशन ज़्यादा हो गए थे जो ठंडे हुए हैं बस, और बाकी बिजनेस में कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आती। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों यहाँ पर मेट्रो ब्रांड्स। फुटवेयर सेक्टर की जब हम बात करें तो काफ़ी देखिए हाई ग्रोथ इंडस्ट्री है ये, पास्ट में भी रहा है और आगे भी रहेगा, क्योंकि इंडिया ऐसी, ऐसी इकोनॉमी है जहाँ पर पॉपुलेशन इतनी है कि भैया जूते चप्पल तो पहनेंगे ही पहनेंगे। तो मेट्रो ब्रांड्स यहाँ पर एक शानदार रिटेलर है, फुटवेयर का रिटेलर है, काफ़ी अच्छा ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है। खुद के होम ग्रोन ब्रांड्स भी है इसके, जैसे कि मेट्रो तो है ही, इनका खुद का ब्रांड है, वॉकवे इनका ब्रांड है, ठीक है, मोची इनका ब्रांड है, और फॉरेन लेबल्स भी हैं इनके पास, जैसे क्रॉक्स हो गया, फिट फ्लॉप हो गया। अभी हाल ही में इन्होंने, अ, फिला को भी यहाँ पर, फिला का लाइसेंस भी इनको मिल चुका है। तो ये कंपनी काफ़ी अच्छा कर रही है, ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, बैलेंस शीट काफ़ी अच्छी है, रिटर्न रेशियो अच्छे हैं, डेट मैनेजेबल डेट है, पॉजिटिव कैश फ्लो है, ग्रोथ काफ़ी अच्छी है कंपनी की। आप देखिए अब की बार की जो सेल्स ग्रोथ थी वो 46%, 47% की सेल्स ग्रोथ देखने को मिली। तो यहाँ कहीं ना कहीं इंडिया में प्रीमियमाइजेशन का ट्रेंड हमको देखने को मिल रहा है। आप देखिए दोस्तों रिलैक्सो के फ्लैट नंबर थे, बिल्कुल फ्लैट नंबर थे, टॉप लाइन में बिल्कुल ग्रोथ नहीं थी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बिल्कुल यहाँ पर गिर गए थे, बहुत ज़्यादा टूट गए थे, प्रॉफिट यहाँ पर काफ़ी टूट गया था। लेकिन मेट्रो ब्रांड्स में ये चीज़ देखने को नहीं मिल रही है जो हमने रिलैक्सो बाटा में देखे, यहाँ पर मार्जिन भी 31% के आते हुए देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब लोग प्रीमियम ब्रांड्स को ज़्यादा यहाँ पर तरजीह दे रहे हैं, तो इसलिए मेट्रो ब्रांड्स अच्छी नज़र आती है और वैल्यूएशन भी इसके कंपैरेटिवली यहाँ पर बेहतर नज़र आते हैं। आप देखिए पीयर्स का अगर आप कंपैरिजन करें, ये तो खैर रिटेल में आ जाता है, लेकिन अगर मैं पर्टिकुलर स्पेसिफिक फुटवेयर की बात करूँ तो रिलैक्सो के 100 का पी है, कैंपस का आई थिंक 150 का पी है, और, और भी यहाँ पर मतलब हाई पी पे चल रहे हैं वो, ठीक है, बाटा भी हाई पी पे है, तो ये 61 के पी पे चल रहा है जहाँ पर ग्रोथ आ रही है 30-40%। अगर ये कंटिन्यूस आती रही तो मेरे ख्याल से एक रीजनेबल वैल्यूएशन पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर बाय किया जा सकता है। और स्पोर्ट्स वेयर का ट्रेंड भी लगातार बढ़ रहा है। स्पोर्ट्स वेयर की जो कैटेगरी है ये रैपिडली ग्रोथ ग्रोइंग यहाँ पर है, मतलब रैपिड ग्रोथ यहाँ पर हमको आती हुई देखने को मिल रही है। यूएस चाइना में स्पोर्ट्स वेयर का जो सेगमेंट है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, इंडिया में अभी बहुत छोटा है, लेकिन धीरे धीरे ये ट्रेंड पिकअप होता हुआ नजर आ रहा है, तो इसको भी बाय आप कर सकते हैं। अभी देखिए एक यहाँ पर अपडेट आ रही थी कि जो फिट फ्लॉप के सीईओ है उनका कहना है कि India is one of the biggest markets, Gianni Georgiades, ठीक है, इनका कहना है फिट फ्लॉप और मेट, मतलब फिट फ्लॉप जो फॉरेन लेबल है जो मेट्रो ब्रांड्स के पास ही है, तो इनका कहना है कि इंडिया एक बहुत बड़ा मार्केट है, तो उसको यहाँ पर ये आ, जो है लेवरेज करते हुए नज़र आएंगे और आगे भी कुछ और ब्रांड्स भी मेट्रो के पास आ सकते हैं, ऐसा यहाँ पर जो है हमको अपडेट्स आती हुई देखने को मिल सकती हैं। तो यहाँ पर इंडिया की जो एक मार्केट है उसको डेफिनेटली टारगेट किया जा रहा है और फुटवेयर सेगमेंट मुझे लगता है काफ़ी अच्छा है यहाँ पर। अभी तो सिर्फ टोटल कंजम्पशन हमारा टू पेयर पर एनम ही है। आप समझ सकते हैं कि जो चाइना का कंजम्पशन है, जो यूएस जो डेवलप्ड इकोनॉमी इसका कंजम्पशन है वो six to eight pair per annum है, तो अभी भी बहुत पिछड़ा हुआ है हमारा इंडिया। तो अभी ये काफ़ी ग्रोथ है इस मार्केट में, तो ग्रोइंग कंपनी में आप निवेश करना चाहते हैं तो मेट्रो ब्रांड्स को आप कंसिडर कर सकते हैं। अगर आपको कंसिस्टेंटली एक ग्रोथ चाहिए तो रिलैक्सो हो गया, ठीक है, यहाँ पर रिलैक्सो काफ़ी अच्छी कंपनी है। खैर रिलैक्सो तो है ही, रिलैक्सो का तो प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है, लेकिन मेट्रो भी यहाँ पर अच्छी कंपनी है। लेकिन मेट्रो में टेक्निकली थोड़ा सा वीकनेस आ रही है, फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के नीचे स्टॉक आ रहा है, तो ये और गिर सकता है। यहाँ पर देखिए एक गैप है, ठीक है, एक गैप यहाँ पर है, अ, तो ये गैप फिल हो सकता है। हालांकि कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि गैप हमेशा फिल होते हैं। स्टॉक स्पेसिफिक अगर मैं बात करूँ तो ज़रूरी नहीं है हमेशा गैप फिल हो, लेकिन गैप अगर फिल होता है तो यहाँ पर मेरे हिसाब से 600 टू 650 के लेवल्स यहाँ पर अच्छी बाय हो सकती है मेट्रो ब्रांड्स में, तो आप इसको डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर टारसन्स प्रोडक्ट। टारसन्स प्रोडक्ट का स्टॉक भी अभी गिर रहा है। अगर टेक्निकली हम देखें तो अभी वीक हो चुका है ये स्टॉक।
एक मेजर ट्रेंड लाइन का सपोर्ट यहाँ पर ब्रेकडाउन हो चुका है। आप देखिए मल्टीपल टच पॉइंट्स हमको यहाँ पर देखने को मिले, एक ब्रेकडाउन हुआ है विद वॉल्यूम। देखिए अब यहाँ पर विद वॉल्यूम यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ है और stock 200 day moving average के नीचे है, तो यहाँ पर गिरावट हो सकती है। तो ये स्टॉक मुझे लग रहा है 600 तक आ सकता है। और गिरावट का एक और कारण है कि यहाँ पर देखिए अभी इसका लॉक इन एक्सपायर होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आई थिंक कल या परसों 23 या 24 को यहाँ पर लॉक इन एक्सपायरी होने वाली है, तो वहाँ पर हमको सप्लाई आती हुई देखने को मिल सकती है। तो अगर आप बाय करना चाहते हो तो वेट कीजिए, छः सौ रुपये के आसपास आ सकता है स्टॉक, तब आप बाय कीजिए। कंपनी अच्छी है, वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है, रिटर्न रेशोज कंपनी के अच्छे हैं, अच्छे सेक्टर को यहाँ पर ये कंपनी केटर करती है, मतलब अच्छे सेक्टर में ये कंपनी है। यहाँ पर क्रैम्स इंडस्ट्री हो गया या फिर कंज्यूमेबल्स, जो हॉस्पिटल्स में कंज्यूमेबल्स हैं या फिर डायग्नोस्टिक इंडस्ट्री, तो उसकी ये प्रॉक्सी यहाँ पर हो सकती है। तो आप इसको डेफिनेटली रडार पे अपने रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए टारसन्स हो गया, बोरोसिल लिमिटेड भी एक अच्छी कंपनी है और पॉलीमेडिक्योर, इन तीनों कंपनी में आप जो अच्छी लगे आप उसमें निवेश कर सकते हैं। मेरी बात करूँ तो मैं पॉलीमेडिक्योर में इन्वेस्टेड हूँ, तो इसमें आप वेट एंड वॉच कीजिए, सप्लाई आने का यहाँ सप्लाई इसमें और बढ़ सकती है। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों यहाँ पर मैप माई इंडिया। अब मैप माई इंडिया के स्टॉक में भी काफ़ी यहाँ पर देखिए वीकनेस नज़र आ रही है। अभी टेक्निकली आप देखिए यहाँ पर ऊपर इस तरह से 38% स्टॉक करेक्ट हो चुका है और अपने एक बेस के आसपास आ रहा है। ये इसका एक मेजर सपोर्ट बनता हुआ नज़र आएगा 1133 का, अभी है 1176 पे। तो यहाँ पर अगर इस बेस पे यहाँ पर सपोर्ट लेता तो अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ से गिरा तो फिर नीचे देखिए पूरा खाई है, कुछ सपोर्ट नहीं है, सीधा काफ़ी नीचे गिर सकता है। फिर यहाँ पर मैं कुछ नहीं बोल सकता कहाँ तक आएगा, तो अभी आप वेट एंड वॉच कीजिए मैप माई इंडिया में। लेकिन कंपनी अच्छी है मैप माई इंडिया, ऐसी कोई दिक्कत है नहीं इसमें। इसके वैल्यूएशन थोड़े ज़्यादा हो गए थे, उसको थोड़ा ठंडा हो चुका है। वैल्यूएशन की बात करें तो देखिए कितने के पी पे चला गया था, अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा पी पे चला गया था, आई थिंक कितना हो गया था 75 के पी पे। हालांकि अभी भी उसी रेंज में है, लेकिन मेरे हिसाब से और यहाँ पर गिरावट आ सकती है। डेट फ्री कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, रिटर्न रेशोज अच्छे हैं और यूनिक बिजनेस है। देखिए नीश सेगमेंट में कंपनी है, नेविगेशन सॉल्यूशंस कंपनी प्रोवाइड कराती है, मार्केट लीडर, और कार सेगमेंट में तो आई थिंक इसका 70 टू 80% का मार्केट शेयर है। स्ट्रॉन्ग मोट है कंपनी के पास। इसका बिजनेस मॉडल ऐसा है कि इसको रेप्लिकेट करना बहुत मुश्किल है, डिफिकल्ट टू रेप्लिकेट, ठीक है। और ऑपरेटिंग मार्जिन आप देखेंगे तो यहाँ पर कंपनी गजब के ऑपरेटिंग मार्जिन पोस्ट कर रही है। देखिए फोर्टी फोर्टी परसेंट के यहाँ पर मार्जिन हमको देखने को मिल रहे हैं पिछले काफ़ी टाइम से। तो यहाँ पर आप बाय करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से अभी वेट एंड वॉच में रखिए इसको, कंपनी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। और इनका जो जी ट्रॉफी वाला एक एक्विशन है वो मुझे लगता है, मुझे क्या लगता है उसको मैनेजमेंट को भी लगता है काफ़ी अच्छा करेगा। जी ट्रॉफी बेसिकली एक tech, tech support, tech solutions company provide करती है, आईओटी सपोर्ट प्रोवाइड करती है, एक बेसिकली सास कंपनी है, solution software as a solutions company provide कराती है। तो ये बिजनेस जो है मैनेजमेंट ने बोला है कि एक मिलियन मल्टी मिलियन डॉलर ये बिजनेस यहाँ पर हो सकता है, बिलियन डॉलर अपॉर्चुनिटी है जी ट्रॉफी बिजनेस में। देखिए Gtropy business has huge multi billion dollar opportunity to scale from its current scale. Zero EBITDA पे इन्होंने ये कंपनी को एक्वायर किया था, अभी एट करोड़ के रेवेन्यू पे ये ट्रेड, अ, जो है इनका बिजनेस आ चुका है और आगे भी ये ग्रो करता हुआ ही नजर आएगा। अभी तो क्वार्टर वन नहीं, क्वार्टर टू में भी यहाँ पर इनका ये जी ट्रॉफी वाला बिजनेस जो है इसका एबिटा हमको बढ़ता हुआ देखने को मिला है। तो कंपनी अच्छी है, कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बड़ा मार्केट है, ये इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मार्केट जो शेयर्ड, अ, मोबिलिटी है उस मार्केट के भी प्रॉक्सी है, साथ ही साथ ड्रोन जो इंडस्ट्री है उसकी भी प्रॉक्सी है, साथ ही साथ नेविगेशन इंडस्ट्री की भी प्रॉक्सी है। अभी तो ये B to B to B में है, mainly B to B to B to C में है, B to B to C में है, ठीक है, लेकिन ये बी टू सी में भी कदम रखते हैं तो बहुत अच्छा हो सकता है। बी टू सी में गूगल है और गूगल का मार्केट इन्होंने कैप्चर किया तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर ग्रोथ अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी नज़र आ सकती है। तो मैप माई इंडिया को भी आप रडार पर रख सकते हैं। अभी बाय इसको अभी नहीं करना है, एक बार इसका बेस बनने दीजिए, थोड़ा कंसोलिडेट करने दीजिए, तब आप बाय कीजिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर दोस्तों रेनबो चिल्ड्रन मेडिकेयर। अभी कंपनी में भी काफ़ी ज़बरदस्त हमको रनअप आता हुआ देखने को मिला, लेकिन आज के दिन सात परसेंट की गिरावट हो गई। अब वो गिरावट क्यों हो रही है? क्योंकि इसका भी देखिए यहाँ पर सप्लाई क्यों बढ़ रही है, क्योंकि यहाँ पर इसका भी आईपीओ लॉक इन आने वाला है। जी हाँ, तो जो सिक्स मंथ आईपीओ है, मतलब प्री आईपीओ इन्वेस्टर्स है, उनके छः महीने कंप्लीट हो जाएंगे और वहाँ पर वो माल बेच के निकल रहे हैं। तो हमको क्या करना है, तो देखिए अगर आप हॉस्पिटल इंडस्ट्री में निवेश करना चाहते हैं, अगर आपको समझ है इस इंडस्ट्री की, तो मेरे ख्याल से आप इस कंपनी में निवेश कर सकते हैं। क्यों, उसके पीछे क्या रीज़न है? क्योंकि देखिए कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस है, लेकिन उसके बावजूद इसकी बैलेंस शीट काफ़ी अच्छी है, रिटर्न रेशियोज काफ़ी अच्छे हैं कंपनी के, डेट टू इक्विटी मैनेजेबल है, company free cash flow generate यहाँ पर कर रही है। और यहाँ पर अच्छी बात यह है कि एक नीश सेगमेंट में, यानी कि speciality paediatric obstetrics and gynaecology services company, अ, जो है बेसिकली हॉस्पिटल, ये rainbow children Medicare hospital provide करा रहा है। और पीडियाट्रिक की बात करें तो बहुत ही स्टिकी बिजनेस है। अगर आप देखिएगा, अगर बच्चे को कभी वैक्सीन भी लगवानी है आपको, अगर आपने कभी आपके घर में या फिर आपका अगर बेबी है, आपके घर में बेबी है, तो अगर एक जगह से वैक्सीन लगती है तो उसको वैक्सीन फिर तीन से पाँच साल दस साल तक वहीं उसी जगह लगती है, क्योंकि कंफर्ट आ जाता है। तो स्टिकी बिजनेस है। और पीडियाट्रिक थोड़ा सा सर्विसेज जो हैं, ऑब्स्टेट्रिक्स जो सर्विसेज हैं, गायनेकोलॉजी जो सर्विसेज हैं, बेसिकली एक वैल्यू एडेड सर्विसेज है, तो इसकी डिमांड लगातार बढ़ती रहेगी। बिकॉज स्पेशली अगर मैं गायनेकोलॉजी की बात करूं तो देखिए विमेन वर्किंग पॉपुलेशन लगातार बढ़ रही है और यहाँ पर अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, तो हॉस्पिटल्स, अ, की रिक्वायरमेंट यहाँ पर रहती ही रहती है। ठीक है, हेल्थ इंश्योरेंस पेनिट्रेशन लगातार बढ़ रहा है, राइट, जो मैटरनिटी एज है वो भी यहाँ पर बढ़ती जा रही है। तो बिजनेस तो नीश है, ऐसी बात नहीं है, इसको और मैं पढ़ूंगा, हालांकि मैंने बहुत ज़्यादा पढ़ा नहीं है, लेकिन अच्छी नज़र आ रही है कंपनी, ठीक है। तो इसमें एक बार सप्लाई प्रेशर जो ओवर हैंग है वो निकल जाने दीजिए, उसके बाद आप बाय कर सकते हैं। बाय कहाँ करना है, बाय जो सपोर्ट नज़र आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पर 700 के आसपास, तो यहाँ पर आप इसमें पोजीशन बनाना शुरू कर सकते हैं। लेकिन अभी बहुत ज़्यादा पोजीशन मत बनाइए, आपको इंडस्ट्री को समझना पड़ेगा, इनका केपेक्स प्लान देखने पड़ेंगे। अभी तो शायद ये लीज पे काम कर रहे हैं, लेकिन आगे ग्रीन फील्ड केपेक्स भी करने वाले हैं और ग्रीन फील्ड केपेक्स बैकफायर करते हैं इस इंडस्ट्री में, ठीक है। अगर ह्यूज इन्वेस्टमेंट जाता है, हॉस्पिटल खुद का, इनका प्रॉपर्टी खुद की है, अगर उस पर कोई रेगुलेशन लग गया, यहाँ पर कुछ इशू हो गए, तो वो पूरा का पूरा आप समझ सकते हैं कि बैलेंस शीट हिट करता है। तो मेरे ख्याल से लीज पे जब तक चल रहे हैं जब तक ही ठीक है, ग्रीन फील्ड ज़्यादा कर देंगे, अगर वो फिर हॉस्पिटल चला नहीं तो बड़ा रिस्क हो जाता है। और ऑर्गेनाइज्ड मार्केट बहुत बड़ा है इस इंडस्ट्री, इस सेगमेंट का, तो वो भी आपको देखना है। तो रिस्क ज़रूर समझने हैं, उसके बाद निवेश करना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर ईजी ट्रिप प्लानर्स। अब ये कंपनी भैया समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है, दो दिन से बीस परसेंट के अपर सर्किट लग रहे हैं यहाँ पर। कंपनी के फंडामेंटल्स तो अच्छे हैं, ग्रो भी अच्छी कर रही है, लेकिन अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर हो क्या रहा है कि कॉर्पोरेट एक्शंस हो रहे हैं। अगर आपको नहीं पता और आई थिंक पता होगा, लेकिन हाँ कॉर्पोरेट एक्शंस यहाँ पर हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर स्प्लिट और बोनस कंपनी ने वापस से अनाउंस कर दिया है। अभी थोड़े दिन पहले भी यहाँ पर बो, इस बोनस अनाउंस किया था, तो वापस से बोनस अनाउंस कर दिया और स्टॉक का प्राइस अभी 68 के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो इसीलिए ये स्टॉक भाग रहा है, ठीक है। और कोई यहाँ पर जो है बहुत बड़ा ऐसा कुछ हुआ नहीं है कि यहाँ पर ये स्टॉक में 20% के अपर सर्किट लगे। कॉर्पोरेट एक्शंस के वजह से अगर अपर सर्किट लगता है तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा यहाँ पर हमको सावधान रहना चाहिए। ऐसा तो है नहीं कि इनका बिजनेस में कभी आ, कुछ बड़ा इन्होंने कोई इनको डील मिली हो या फिर कुछ बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला हो, ऐसा तो कुछ है नहीं। कॉर्पोरेट एक्शंस की वजह से यहाँ पर अपर सर्किट लग रहे हैं बीस पे बीस परसेंट के, तो ज़रूर यहाँ पर आपको सावधान रहना, बाइंग यहाँ पर नहीं करनी है। मेरे हिसाब से तो ये जो बार बार ला रहे हैं बोनस स्प्लिट, एक हनी ट्रैप हो सकता है रिटेलर्स के लिए, तो मेरे को लगता है यहाँ पर सावधान रहना आपको चाहिए, पहली बात तो इसलिए। और दूसरी बात, अगर आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि ट्रैवल इंडस्ट्री में अगर आपको निवेश करना है तो थोड़ा सा वहाँ पर इस हिस्ट्री को समझना पड़ेगा। इनकी जो कंपनीज़ हैं, मेक माई ट्रिप हो गया, एक्सपीडिया हो गया, बुकिंग डॉट कॉम हो गया, थॉमस कुक हो गया, कभी इन्होंने पैसा नहीं बनाया लॉन्ग टर्म में, क्योंकि सिक्लिकलिटी है इस इंडस्ट्री में। तो इसलिए मैं आपको पहले भी एक बार बताया था कि ईजी ट्रिप हो सके तो दूर रहिए, लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो बाय कर लीजिए भैया, कंपनी ग्रोथ अच्छा दिखा रही है, इसमें क्या दिक्कत है। देखिए क्या ग्रोथ दिखा रही है कंपनी, देखिए फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट के मार्जिन पोस्ट कर रही है। आपको ये देख के बहुत अच्छा लग रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा अगर आप बैक में जाएंगे तो देखिए मार्च 2011 में एक परसेंट के मार्जिन, जीरो, छब्बीस, नेगेटिव मार्जिन। तो ये भी देखिए कि पास्ट में कभी इतने मार्जिन उन्होंने पोस्ट नहीं किए। ये सडन पेंट अप डिमांड की वजह से जो हो रहा है वो हो रहा है, लेकिन थोड़ा इसको आपको इंडस्ट्री में थोड़ा समझना पड़ेगा। बाकी कंपटीशन काफ़ी है इस इंडस्ट्री में, अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट बहुत बड़ा है। साथ ही साथ इस कंपनी के साथ कुछ कॉर्पोरेट गवर्नेंस इश्यूज भी थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए थे पहले। एनुअल रिपोर्ट में भी आप देख सकते हैं कि कुछ यहाँ पर स्टैचुटरी डूज ड्यूज़ जो है इनके भी पेंडिंग पड़े हुए हैं और स्टैचुटरी डूज जो है ड्यूज़ जो है वो एक आप कह सकते हैं कि अटमोस्ट प्रायोरिटी होती है उनको पे करने के, तो इन्होंने पे नहीं किए, पास्ट में भी कुछ इश्यूज़ रहे हैं इनके साथ, तो ये कहीं ना कहीं एक नेगेटिव चीज़ हमको देखने को मिल सकती है। तो मेरे हिसाब से अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो मेरे हिसाब से इस बिज़नेस से दूर रहिए, लॉन्ग टर्म के हिसाब से दूर रहिए। शॉर्ट टर्म के हिसाब से बाय करना चाहते हैं तो एक बार इसको नीचे आने दीजिए, तब बाय कीजिएगा, क्योंकि अभी ट्रैवल की डिमांड काफ़ी है, ठीक है। कंपनी जो है लगातार कुछ नए एक्विशंस और अच्छा काम कर रही है। शॉर्ट टर्म में अच्छा है, लेकिन सिक्लिकलिटी है बहुत बहुत इस इंडस्ट्री में, तो लॉन्ग टर्म हिसाब से थोड़ा सा आपको सारी चीज़ें रिसर्च करके ही इसमें डिसीजन लेना है, मेरी तरफ से अवॉइड है। नेक्स्ट है दोस्तों Jubilant foodworks. अब ये स्टॉक भी बहुत परेशान कर रहा है लोगों को। स्टॉक में देखिए ऊपर इस तरह से कितनी गिरावट हो चुकी है, कितनी गिरावट है ये चालीस परसेंट के आसपास, बहुत परेशान कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर ऊपर जाता है फिर से नीचे आ रहा है, तो ये पेशेंस का टेस्ट ले रहा है, मतलब इन्वेस्टर्स का। लेकिन पेशेंस का टेस्ट जिसने पास कर लिया, मुझे लगता है Jubilant foodworks में वो पास हो जाएगा, उसको यहाँ पर रिटर्न बनते हुए देखने को मिल जाएंगे। मैं ये नहीं कहता कि यहाँ पर तीस परसेंट की ग्रोथ आएगी, लेकिन definitely fifteen to twenty percent growth इसमें एक्सपेक्टेड है और लॉन्ग टर्म यहाँ पर सस्टेनेबल बिजनेस मुझे नजर आता है Jubilant foodworks का, क्योंकि यहाँ पर पिज़्ज़ा सेगमेंट में ये मार्केट लीडर है। अब यहाँ पर बाय मेरे हिसाब से किया जा सकता है, इस लेवल पे बाय किया जा सकता है, और अगर वेट करना चाहते हैं तो वेट कीजिए। यहाँ पर करीब करीब आपको ये 480 के लेवल्स पे भी आता हुआ देखने को मिल सकता है, जहाँ पर आप फ्रेश बाय कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नज़र नहीं आती। अभी एक अपडेट भी आ रही थी इसमें कल के दिन की, इन्होंने देखिए नेपाल में भी अपना बिजनेस यहाँ पर एक्सपेंड कर लिया है, तो नेपाल में भी अब ये डोमिनोज, बेसिकली ये Jubilant foodworks Domino's open करता हुआ नज़र आएगा। तो ये एक पॉजिटिव हो सकता है लॉन्ग टर्म में, अगर वहाँ पर अच्छे रेवेन्यू आया तो बैलेंस शीट में वो ऐड होता हुआ देखने को मिलेगा। बाकी अच्छी कंपनी है, मैनेजमेंट अच्छा है, वैल्यूएशन भी इसके अब हिस्टोरिकल के आसपास आ चुके हैं। 75 का पी है, आप देखिए चार्ट पे अगर पी रेशो आप देखें, मैक्सिमम पी देखें तो देखिए 76 का इसका हिस्टोरिकल पी है, तो 76 का और पी है और 75 के पी पर ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर वैल्यूएशन वाइज भी ठीक ठाक हो चुका है, तो बाइंग की जा सकती है। डेट यहाँ पर थोड़ा डेट देखने को मिलेगा क्योंकि इन्होंने अपने स्टोर एक्सपेंशन किए हैं काफ़ी। अगर आप देखें बैलेंस शीट में तो देखिए फिक्स एसेट्स इनके कितने बढ़ते हुए नजर आए हैं मार्च 2020 से, और मार्च 2020 से ही इनकी बोरिंग बढ़ती हुई नजर आई, क्योंकि लगातार एक्सपेंड करें, स्टोर एक्सपेंशन को लेकर काफ़ी अग्रेसिव है Jubilant foodworks. लेकिन ये बोरिंग बहुत ज़्यादा चिंता का विषय नहीं है, क्योंकि इनका इंटरेस्ट कवरेज रेशो आप देखिए 4.39 का है, ठीक है। इंटरेस्ट कवरेज रेशो अगर 2.5 या 3 से ऊपर है तो वो अच्छा है, मतलब कि इसके फाइनेंशियल्स ऐसे हैं कंपनी के कि यहाँ पर वो अपने डेट ऑब्लिगेशंस को पे कर सकते हैं, यानी कि कंपनी इतना ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट कर रही है after you know excluding interest expenses, तो आराम से वो डेट यहाँ पर पे कर सकते हैं। तो कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है। गिरावट क्यों हो रही है उसके पीछे रीज़न है कि यहाँ पर थोड़ी प्रेशर रहा था, इन्फ्लेशन का इशू था, साथ ही साथ यहाँ पर एफ I S का सेलिंग भी इशू था। एफ I S यहाँ पर लगातार माल बेच रही है, तो एफ I S की काफ़ी बड़ी होल्डिंग थी यहाँ पर Jubilant foodworks में, तो F I S selling pressure को ये झेल रहा है स्टॉक, बाकी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब की बार आप देखिए नंबर भी यहाँ पर अच्छे आए थे, 24% के मार्जिन कंपनी ने मेंटेन किए हैं, टॉप लाइन ग्रोथ देखने को मिली थी आराम से, यहाँ पर 20% के आसपास की टॉप लाइन ग्रोथ थी, प्रॉफिट में ग्रोथ थी, तो ग्रो हो रही है कंपनी, धीरे धीरे होगी, तो पेशेंस का टेस्ट ले रही है, तो पेशेंस बनाए रखिए और यहाँ पर इसमें आप निवेश कर सकते हैं, ठीक है। नीचे आ सकता है ये करीब करीब 480 के आसपास, तो वहाँ पर आप बाय कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों update regarding important stocks. I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव इंपॉर्टेंट लगा होगा। आपका क्या ओपिनियन है इन stocks के बारे में वो भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.